जो दिखता है वो है नहीं, जो है वो दिखता नहीं है वेल ही है, वेल क्या खराब क्या होता है दारिवाल जी की सिकायत हो रही है डोटा असरा जी की सिकायत हो रही है कल्ला जी की हो रही है, रभू जी की हो रही है कोई दमनीन बातों में पूर्सवार्जानि इसतर सवाल आप सवालों में भी कोई द्म नहीं है कि लिए को कॉंग्रेस पाटी में फीडबेक कोई नहीं बात नहीं है ये सद्धी पहले से चला था पहले भी फीडबेक होते रहे हैं अभी फीडबेक होगी तो फीडबेक कोई नई बात नहीं और अच्छी बात है कॉंग्रेस को जिन चीजों से मजबूती मिले अगर आम विधायक के बारे की राहे आला कामान तक पहुंशती है तो मैं समझता हूं इससे अच्छी बात कोई है नहीं लेकिन जो दिखता है वो है नही जो है वो दिखता नहीं है वेल ही है वेल क्या खराब क्या होता है मैं कह रहा हूं न जो नजर आता न जो अकबारों में सुर्कियां बनती है और जो सच्छा ही है उसमें राद दिन का अंतर रहता है कोई सरोकार नहीं है छाप दिया धारिवाल जी की सिकायत हो रही है डोट कोई बात नहीं है कोई बात नहीं है मैं आपको कह रहा हूं राजस्तान कोरोना प्रबंदन में नमबर एक रहा है धारिवाल जी ने शांधार काम किया है डोटास राजी प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष यह जो बातें आरे हैं अकबारों में यह नियोजीत तरीके से कि मंत्री मंडल फेर बदल अलग प्रक्रिप चीज है वह एक सतत प्रक्रिया होता ही है हर बार होता है जब भी सरकार बंती है उससे इसका कोई लेना दाना नहीं है लेकिन जो यह चपवाय जा रहा ना यह शिकाये तूर्वोशिकाय कोई दम नीद बात हो किलाब कोई प्रो बटोरी जारी है तुर्फियों में एक फैसी विरिशेल लेकावर भी आई थी आपके जनम दिन को लेकर भी काउंट्रोर्सी खड़ी कर दी के भीड हो गई और परमला स्कूल कॉलिज बंद है लेकिन जनम दिन भी आते हैं और बाकी काम भी होते हैं सब काम होते हैं अभी त कि इस तरके सवाल जो आप पूछ रहे हो ना इन सवालों में भी कोई दम नहीं बतावा हूं किसी सक्ति प्रदर्शन करने की हमें ज़रूरत नहीं है हमें काम करना राजस्तान की जनता की लिए और हमारे लोकपरिय मुक्य मंत्री अशोक गयलो जी के नहित्रत में हमारी सरकार शांदार काम कर रही है कोरोना के प्रबंदन राजस्तान में शांदार तरीके से हुआ है और इसकी तारीफ प्रदान मंत्री तक ने की है इसलिए ज्यादा कुछ कहने की जुरूरत नहीं है आप लोगों की सब्सक्राइब करता है इससे बड़ी जिम्यदारी क्या होगी